पंजाब राजय खेल खिलाडी और जवानों के लिए पैचाना जाता है साल 2010 की बात है जब चंदिगड की पंजाब उन्वस्टी में दो युवा पढ़ने आए इन में एक कबड़ी खेलने में माहीर था तो दूसरा एथलीट बनने के लिए मैदान में पशीना बाहा रहा था खेल के मैदान में दोनों की बातचीत सुरू हुई धीरे धीरे दोनों की बातचीत दोस्ती में बदल गई लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि खेल का मैदान पीछे छुट गया और दोनों खिलाडी अपराद की दुनिया में उतर गए यहां उन्होंने ऐसा खेल खेला कि उनके खोप के सिकंजे में बड़े बड़े धरासाई होने लगे आज बिजनस से लेकर बोलिवूड तक में उनके डर का सामराजय फैला हुआ है यह सारी बात हो रही है गैंगेस्टर लोरेंस विश्णोई और कनाडा में रह रहे है उसके दोस्त सत्विंदर सिंग उर्फ गोल्डी बराडगी बारे फरवरी 1992 में पंजाब के फाजिलका जिले की अबहवर तैसिल में लोरेंस का जनम हुआ था लोरेंस का एक छोटा भाई है जो यूएस से में रहता है लोरेंस की सुरुवाती पढ़ाई अबहवर के ही अजंसन कोनवेंट स्कूल में हुई यहां से उसने दस्वी पास की तथा बार्वी की परिक्षा उसने चंदिगड के डियेवी स्कूल सेक्टर 15 से पास की इसके बाद उसने पंजाब उन्वरस्टी में एडमिसन ले लिया लोरेंस ने साल 2009 में चातर आजनिती में हाथ आजमाने शुरू किये और स्टुडेंट और्गिनाइजेशन ओपंजाब उन्वरस्टी यानि सोपु को जोईन कर लिया इसी उन्वरस्टी में साल 2010 में उसकी गोल्डी ब्राड से मुलाकात होई गोल्डी के पिता पुलीस में थे युन्वरस्टी में इवनिंग क्लासिज में पढ़ाही कर रहा था गोल्डी कबड़ी का बेतरीन खिलाडी था वह हर रोज साम को खेल के मैदान में कबड़ी की प्रैक्टिस करता था इसी मैदान में लोरेंस एथलीट बनने का सपना देख रहा था लोरेंस से दोस्ती बढ़ने के बाद गोल्डी ने इवनिंग क्लासिज की बजाए नोर्मल क्लासिज में एडमिस्न ले लिया इसी बीच राजनिती में हाथ आजमा रहे लोरेंस के विरोधी यूनियन पंजाब युनिवरस्टी स्टुडेंट एस्वसियेशन यानि पूसु से जुड़े लोगों से उनके जगडे बढ़ने लगे लोरेंस के खिलाब पहली FIR चंदिगड के सेक्टर 11 की थाने में दर्ज होई उस पर पूसु के प्रेजिडेंट उद्यप पर फाइरिंग करने क्या रोप थे इस मामले में लोरेंस की गिरफतारी हुई और उसे 45 दिन चंदिगड जेल में रहना पड़ा जेल से बाहर निकलने के बाद लोरेंस ने गोल्डी ब्राड के साथ गुरूप बनाया चातर राजनिती में अपना सिक्का कायम करने के लिए उन दोनों ने चंदिगड के कोलेज कोलेज घुमकर विरोधियों के साथ मारपीट और लड़ाई जगडे शुरू कर दिये देखते ही देखते लोरेंस के हिलाप 13 प्रादिक मामले दर्ज हो गए और वह सहर में चर्चा का विश्यव बन गया दो से तीन केस में गोल्डी का भी नाम सामने आया लेकिन उसके पिता पुलीस में थे तो उन्होंने उसके नाम मुकदमों से हटवा दिये गोल्डी के पिता ने उसे जगडों से दूर रखने के लिए पढ़ाई के बहाने कनाड़ा भेज दिया वहीं पुलीस केस में फसे लोरेंस ने भी अपने परिवार से दूरी बना ली और अलग-अलग ठिकाने बना कर गुरूप के दोस्तों के साथ रहने लगा आज लोरेंस विष्णोई जेल में है और गोल्डी बराड कनाड़ा से अपनी गैंग को चला रहा है दोस्तों लोरेंस विष्णोई और गोल्डी बराड की दोस्ती के बारे में आपकी क्या राए है कमेंट करके जरूर बताएं